कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिस वजह से लाखों करोड़ों लोगों की जान गई है, लेकिन महिलाओं में सर्वाइकल कैंसर आजकल काफ़ी बढ़ रहा है। ये जो सर्वाइकल कैंसर है पहले के समय में काफ़ी बढ़ गया था, लेकिन अब वो फिर से आ, सामने आ रहा है, जिसका अवेयरनेस काफ़ी कम देखा जा रहा है लोगों में। कई सारी महिलाएं जो हैं सर्वाइकल कैंसर क्या होता है, उसकी वैक्सीन क्या होती है, इस बारे में नहीं जानते हैं। इस बारे में अधिक जानकारी बताने के लिए मेरे साथ Dr.Arpita चक्रवर्ती हैं, जो कि बॉम्बे अस्पताल में आप गायनेकोलॉजिस्ट हैं। मैम, क्या बताना चाहेंगे आप, जिस तरीके से ये बीमारी काफ़ी बढ़ रही है, अठारह वर्ष से अधिक महिलाएं जो हैं वो इस बीमारी से पीड़ित हैं और जान भी उनकी जा रही है, मृत्यु भी हो रही है, तो क्या है ये बीमारी?
नमस्ते। सबसे पहले तो फीमेल रिलेटेड कैंसर्स में सर्वाइकल कैंसर बहुत ही कॉमन देखा जा, जाता है हमारे कंट्री में। स्पेसिफिकली डेवलप्ड कंट्री में सर्वाइकल कैंसर के इंसिडेंसेस उतने नहीं हैं जितने अपने कंट्री में हैं, because of other high risk factors which are present हमारे कंट्री में जो हैं, बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज में उतने नहीं हैं। One of the most important cause is nutrition and hygiene, जो हमारे कंट्री में पहले के ज़माने में ज़्यादा कम था, तो इसीलिए पहले सर्वाइकल कैंसर सबसे कॉमन हुआ करता था हमारे कंट्री में। अभी जैसे इंडिपेंडेंस के बाद इतना सब कुछ अच्छा हुआ है, nutrition wise, health wise, hygiene wise, everything has been taken care of, महिलाएं भी अवेयर हुई हैं काफ़ी। तो सर्वाइकल कैंसर जो पहले नंबर वन कैंसर हुआ करता था इंडिया में, अभी वो नंबर टू पे आ गया है। अभी ब्रेस्ट कैंसर नंबर वन हुआ है। बट अभी भी मैं अपने रोज़ के प्रैक्टिस में भी देखती हूँ कि आ, महिलाओं को अधिकतर को ये पता ही नहीं है कि सर्विक्स होता क्या है, यूट्रस का कौन सा भाग को सर्विक्स कहते हैं। महिलाओं को बस इतना पता होता है हाँ बच्चेदानी है एक ऑर्गन उनके अंदर, पर उसके अलावा उनको बाकी ऑर्गन्स के बारे में जो फीमेल रिलेटेड ऑर्गन्स, वो फीमेल्स को खुद नहीं पता है कि उनके कौन से ऑर्गन्स है। तो सर्वाइकल कैंसर और इसके वजह से जो तकलीफें डेवलप होती हैं सर्विक्स के वजह से, वो होता क्या है वो जानना या वो अवेयरनेस होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं एक पिक्चर के माध्यम से अवेयरनेस क्रिएट करना चाहूँगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को पता चले कि सर्विक्स क्या होता है एग्जैक्टली, तो उसका कैंसर क्या होता है वो पता चलेगा। अगर आप इस फोटो में देख पा रहे हैं, बच्चेदानी जिसको हम लोग यूट्रस कहते हैं, उसके दोनों बाजू में दो अंडेदानी होती है जिसको हम ओवरी कहते हैं। अभी सर्विक्स जो होता है वो बच्चेदानी का सबसे नीचे वाला हिस्सा होता है जहां से डिलीवरी होती है। तो ये बच्चेदानी का ही हिस्सा है, पर सबसे नीचे वाला जो कि बाहरी दुनिया के कांटेक्ट में सबसे ज्यादा आता है। ऊपर वाली बच्चेदानी क्योंकि वो पेट के अंदर रहती है तो वो बाहरी दुनिया के कांटेक्ट में उतना नहीं आती। जो भी इन्फेक्शन या फिर जो भी जर्म्स एंटर करते हैं वो सबसे पहले सर्विक्स को इन्वॉल्व करते हैं। इसीलिए जिन भी महिलाओं में सफ़ेद पानी का जाना, बदबूदार पानी का जाना, ये सब कॉमन है, उनमें हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपना रेगुलर गायनिक चेकअप करवाते रहें, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा सिम्टम है सर्वाइकल कैंसर का भी। तो सर्विक्स जो है वो निचला हिस्सा होता है गर्भपिशवी का, और इसी को हम लोग देखते हैं नीचे से, और इसका जांच जो लेते हैं उसको हम लोग पैप स्मीयर कहते हैं।
सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट या फिर सबसे कारगर स्क्रीनिंग टेस्ट जिसको हम कहते हैं कैंसर के दुनिया में, वो है पैप स्मीयर टेस्ट। अभी तक किसी भी वैसे दूसरे कैंसर का इतना कारगर स्क्रीनिंग टेस्ट आ नहीं पाया है जितना सर्वाइकल कैंसर का है। बट विडंबना ये है हमारे देश में कि अधिकतर लोगों को, जितने मेरे पास I would say out of ten patients, seven को ये नहीं पता रहता है कि पैप स्मीयर होता क्या है।
एक, एक सवाल मेरा यहाँ पे आपसे है, आपने सिम्टम्स की बात कही, वाइट डिस्चार्ज जो होता है, उसके साथ साथ और कौन से ऐसे अहम सिम्टम्स होते हैं जिस पर गौर करना बेहद ज़रूरी है? अ, महिलाओं को मेंस्ट्रुएशन आता है हर महीने, लेकिन उसके साथ साथ अगर साइकिल बिगड़ता है तो क्या एक अलार्मिंग एक नेचर होता है बॉडी का जिससे पता चले कि ये एक सिम्टम हो सकता
बिल्कुल, बहुत स्पेसिफिक सिम्टम्स हैं सर्वाइकल कैंसर के जो कि स्टेज बहुत अर्ली स्टेज में ही सर्वाइकल कैंसर देना शुरू करता है। सो, कोई भी महिला अगर अपने मेंस्ट्रुअल साइकिल के बीच में स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग देखती हैं, it's one of the most बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है। अगर इंटरकोर्स के बाद उनको ब्लीडिंग दिखता है, ये बहुत ही टेल टेल एग्जाम्पल हम लोग कहते हैं, टेल टेल सिम्टम कहते हैं, या फिर बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है सर्वाइकल कैंसर का। बदबूदार पानी आना बहुत दिनों तक और खुद ब खुद उसका निजात नहीं हो पाना, ये ये कुछ बहुत स्पेसिफिक सिम्टम्स है सर्वाइकल कैंसर के जो सर्वाइकल कैंसर बहुत अर्ली स्टेज से ही देना शुरू करता है। तो ये सारे सिम्टम्स अगर एक फीमेल अपने रोज़ के लाइफ में देखना देखने की कोशिश करे तो हो सकता है उनमें हम इस कैंसर को बहुत अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं।
है? और फिर बीमारी ग्रो कैसे होती है?
Since it's a cancer, cancer खुद ब खुद ग्रो करता है। तो जैसे यस एग्जैक्टली, जैसे अगर आपने ध्यान नहीं दिया अर्ली स्टेजेस में, वो अंदरू अंदरूनी तरीके से ग्रो करते रहता है, जैसे कि कोई भी और कैंसर ग्रो करता है in the same form.
Stages मैं कहना चाह रही हूँ कि पहला स्टेज क्या होगा, दूसरा क्या होगा, तीसरा क्या होगा और चौथा क्या होगा?
Yeah, so I'll, I'll explain from the diagram again. Uh, पहले स्टेज में जो कि आप देख रहे हैं बच्चेदानी का ये एरिया और नीचे उसका सर्विक्स, सिर्फ सर्विक्स इन्वॉल्व होता है। सर्विक्स के बाद दूसरे तीसरे स्टेज में जो कैंसर है वो अंदर ही अंदर फैलना शुरू करता है। दूसरे तीसरे स्टेज में वो वजाइना को भी इन्वॉल्व करता है। उसके बाद वो अंदरूनी पेट के बाकी ऑर्गन्स, ओवरी को, पीछे जो संडास की जगह है उसको, आगे जो पेशाबदानी है उसको इन्वॉल्व करके बाकी कहीं पे भी फिर पूरे स्टेज फोर में वो पूरे बॉडी में कहीं पे भी फैल सकता है। तो ये स्टेज फोर का कैंसर है जो हर कैंसर में स्टेज फोर में पूरे बॉडी में फैल जाता है। पहले दूसरे स्टेज में जहाँ पे हम कहते हैं कि कैंसर सिर्फ बच्चेदानी के मुंह तक या फिर सर्विक्स तक ही सीमित रहता है या फिर वजाइना के ऊपरी हिस्से तक ही सीमित रहता है, उसका ट्रीटमेंट और आगे का जो लाइफ रहता है एक फीमेल का कि वापस कैंसर हो सकता है कि नहीं, जिसको हम लोग रिकरेंस कहते हैं, वो काफ़ी अच्छा रहता है उनमें। Stage three and obviously stage four में जो chances of good quality of life या फिर सर्वाइवल रेट जो होता है वो कम होते जाता है। सो, अगर कोई भी कैंसर स्टेज वन में We are talking about cervical cancer, तो सर्वाइकल कैंसर में भी अगर स्टेज वन या स्टेज टू में हम लोग उनका ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो प्रोग्नोसिस मतलब आगे का लाइफ काफ़ी अच्छा माना जाता है, ऑलमोस्ट हील्ड मानते हैं हम लोग।
वापस नहीं होता।
रिकरेंस रेट बहुत कम रहता है।
इसमें अहम सवाल सभी का है, सभी महिलाओं का है वैक्सीन को लेकर। एचपीवी वैक्सीन इसमें एक मेजर रोल निभाता है, तो वैक्सीन कितनी ज़रूरी है, कब लेनी चाहिए, कब तक, आ, कितने डोजेस होते हैं और किस प्रकार उसका आ, असर होता है, सब बताएँ।
या Uh, पहली बात तो मैं कल कल का बजट देख के मुझे इतनी खुशी हुई कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नौ से चौदह साल की बच्चियों के लिए सर्वाइकल कैंसर के वैक्सीन को फ्री में देने का निर्णय लिया है। इट्स बहुत ही अच्छा निर्णय है। दूसरी बात है पैप स्मीयर जो करीब चालीस पचास साल से हमारे मेडिकल फील्ड में है, उसका अवेयरनेस इतना कम है, तो वैक्सीनेशन का अवेयरनेस आप सोच सकते हो कि कितना कम होगा। सो uh, मैं अपने प्रैक्टिस में कोशिश करती हूँ कि जो भी फीमेल को मैं देखती हूँ और अगर उनके पास खुद उनकी डॉटर है या फिर सिस्टर है, मैं काउंसिल करने का कोशिश करती हूँ कि सबको सर्वाइकल वैक्सीन लेना चाहिए। सर्वाइकल कैंसर का वैक्सीन एचपीवी वैक्सीन के नाम से आता है। एचपीवी होता क्या है? एचपीवी पहली बात एक वायरस होता है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस कहते हैं इसको। ये वायरस एक one of the most common cause है सर्वाइकल कैंसर होने का। ये वायरस अंदर ही जाके सर्विक्स में कुछ ऐसे चेंजेस लाते हैं जिसके वजह से सर्विक्स के जो सेल्स होते हैं उनमें चेंजेस आके वो कैंसरस फॉर्म में डेवलप होते हैं। तो ये वैक्सीन उस वायरस के अगेंस्ट बनाया गया है जो सबसे कॉमन तौर पे सर्विक्स का सर्विक्स का कैंसर करता है। जब हम ये वैक्सीन देते हैं, जैसे बाकी सारे वैक्सीन्स का भी काम होता है उस बीमारी से बचाने का, तो ये सर्वाइकल कैंसर का वैक्सीन भी हमें इस वायरस से बचाता है। एंड सिंस ये वायरस से बचाता है तो आप सर्विक्स के कैंसर से बचे रहते हैं। ये वैक्सीन ना ही आपको सिर्फ सर्विक्स कैंसर से बचाता है, human papilloma virus rectal cancer भी कॉज करता है, ओरोफैरेंजियल लाइक लाइक मुंह का एंड गले का कैंसर भी कॉज करने में उसको देखा गया है। प्लस वॉट्स, बहुत सारे मांस के ढेले बन जाते हैं प्राइवेट पार्ट्स में, उसको हम लोग वॉट्स कहते हैं, उससे भी बचाता है। सो एचपीवी वैक्सीन आपको सिर्फ और सिर्फ इससे ही नहीं, बाकी इन तीनों से भी प्रोटेक्शन देता है।
आखिरी सवाल पूछना चाहूंगी, जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये वैक्सीन फ्री में देने का ऐलान किया है, तो ऐसा, ऐसे कई वर्ग हैं, कई सारी ऐसी महिलाएं हैं जो मध्यम वर्गीय हैं जो अफोर्ड नहीं कर पाएंगी, या कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जो कि सड़क पे रहते हैं वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, तो फिर ये कितने की आती है, कहाँ पे उपलब्ध होती है, इस बारे में बताएं।
Uh, पहले uh, मत, अभी जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला है, अगर गवर्नमेंट अब टेक ओवर करती है वैक्सीनेशन, ऑब्वियसली वैक्सीनेशन के प्राइसेस कम हो जाते हैं। अभी तक जितने वैक्सीन आते हैं वो सारे यूरोपियन कंट्री से आते हैं, इस वजह से उनका जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा है। तीन तरीके की वैक्सीन जो है वो अवेलेबल है मार्केट में। सर्वरिक्स जो दो स्ट्रेन ऑफ एचपीवी वायरस से बचाता है, गार्डासिल 4 जो चार स्ट्रेन ऑफ एचपीवी वायरस से बचाता है, एंड गार्डासिल नोनावैलेंट जो nine strain of HPV virus से बचाता है। तो सबके कॉस्ट अकॉर्डिंगली है, जैसे दो स्ट्रेन का कम कॉस्ट है, like two thousand something each dose का। सर्व गार्डासिल 4 का कॉस्ट ऑलमोस्ट 3500 टू 4000 जाता है ईच डोज का, एंड नोनावैलेंट का कॉस्ट ऑलमोस्ट 9 से दस हज़ार जाता है एक डोज का। एंड जनरली सर्वाइकल कैंसर के वैक्सीन के तीन डोजेज लगते हैं पंद्रह साल के उम्र ऊपर के बच्चियों को, एंड नौ से पंद्रह साल की उम्र के बच्चियों को दो डोजेज। अगर गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिया तो फ्री में तो नौ साल के नौ साल से चौदह साल की बच्चियों को मिल ही जाएगा। रिसेंटली मैंने पेपर में भी ये भी पढ़ा कि सीरम इंस्टीट्यूट शायद इस वैक्सीन को बनाने का कोशिश कर रही है, एंड उन्होंने जो बोला है वो ढाई सौ से चार सौ रुपये तक में वो वैक्सीन रिलीज करने का उन्होंने दावा किया है। तो बेसिकली अगर जो भी चीज़ हमारे कंट्री में अगर बनने लगे, लाइक मोदी जी का जो मेड इन इंडिया है, अगर वो होने लगे then there will be a revolution in this field also. And यहाँ पे बनेगा। एंड सीरम इंस्टीट्यूट ने गार्डासिल फोर टाइप का मीन्स सर्वावैक जो उनका बन रहा है उसमें चार मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेन्स रहेंगे ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के, तो that would be the best. I mean उससे ज़्यादा अच्छा कुछ हो नहीं सकता है। सो, 400 का अगर एक डोज तो मान लीजिए 1200 में आपका पूरा का पूरा तीन डोज कंप्लीट होते हैं, एंड आप एक नहीं चार बीमारियों से निजात पा सकते हैं।
जैसे कि आपने Dr.Arpita को सुना, उन्होंने जिस तरीके से आ, पूरी ये सर्वाइकल कैंसर क्या होता है, किस तरीके से एक महिला को इससे वो अपने आप को बचा सकती है, केवल खुद को नहीं अपनी बेटी को, अपनी माँ को, अपने परिवार में जितनी भी महिलाएं हैं उन्हें बता सकती है। काफ़ी देरी से भारतीय जो महिलाएं हैं उन्हें ये समझ में आया है, क्योंकि कल बजट में इसमें वैक्सीनेशन के बारे में बताया गया है और आज इस बारे में कई सारे लोग चर्चा भी कर रहे हैं, इसलिए abpnews ने आपको इस बारे में पूरी जानकारी दी। कैमरा पर्सन अजय शिवतरकर के साथ मैं लता शर्मा, abpnews Mumbai.